नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Ankit Inspires India पर। मैं हूं ankit avasthi। आप हैं मेरे साथ में एक ऐसी घटना का जिक्र करने के लिए जिसके बारे में मैं पहले भी कई बार सेशंस कर चुका हूं। फिलहाल यह एक अपडेटेड न्यूज के साथ उपलब्ध है। क्या आपको याद है कि हमारे एक पड़ोसी देश मालदीव्स के अंदर india out campaign चलाया गया था? India out campaign यानी कि भारतीय लोग जो मालदीव्स में हैं उन्हें भारत से, उन्हें मालदीव से वापस भेज दिया जाए। और जिस व्यक्ति ने, मोहम्मद मुइज्जू ने यह प्रयास किया था, वो उनका प्रयास सफल भी रहा, वो चुनाव जीत कर भी आए। भारत सरकार के द्वारा मालदीव्स में भारत की तरफ से जो सबसे ज्यादा टूरिस्ट भेजे जाते थे उन्हें टूरिज्म में पछाड़ कर प्रधानमंत्री ने मालदीव्स का विकल्प लक्षद्वीप को देकर के उन्हें तुरंत लेसन भी सिखा दिया था। परिणाम आपके सामने है। ये घटनाक्रम जब से हुआ तब से लेकर अपडेट ये है कि इंडिया के टूरिस्ट्स ने मालदीव्स जाना लगभग छोड़ दिया है। यानी ये समझिए कि जहां इंडिया टॉप में टूरिस्ट भेजने वाला देश मालदीव्स के लिए रहा करता था, अपडेटेड खबर है मार्च की जिसमें यह जानकारी निकल कर आती है कि अब भारत की तरफ से जाने वाले टूरिस्ट यहां पर छठे नंबर पर आते हैं, यानी कि इनका नंबर सिक्स्थ नंबर पर आ रहा है। यह हो गया इसका काम, जिसके चलते मालदीव्स के अंदर भारत के साथ अच्छे रिश्ते वापस से बनाने की सुगबुगाहट शुरू हो गई है। एक व्यक्ति जिसके द्वारा किया गया प्रयास भारत को बाहर निकालो मालदीव से, उससे उसकी राजनीति तो चमक गई, लेकिन मालदीव्स के कई धंधे ठप हो गए, जिसके चलते उसे वापस लाइन पर आना पड़ा। भारत से दोस्ती के लिए वापस से उसने सोचना शुरू कर दिया। लेकिन इस अधूरी कहानी में जिस प्रकार से राजनीति मुइज्जू की चमकी, इससे कुछ लोग और इंस्पायर हुए थे। इसके बारे में मैंने आप लोगों को लगभग आज से दो महीने पहले फरवरी एक पर एक सेशन करके बताया था। मालदीव्स की तरह ही बांग्लादेश में भी india out campaign चलाया गया। मैंने Ankit Inspires India पर ही आपके सामने यह सेशन किया था। जब यह सेशन किया था तब भी मैंने बताया था कि किस प्रकार से यह इंस्पायर्ड तरीका है, जस्ट लाइक मालदीव्स की भाई इंडिया वालों को भगाओ यहां से। बांग्लादेश में इंडिया वाले क्या कर रहे हैं आज के सेशन में ये तो जानेंगे ही। आज यहां के प्रधानमंत्री का भी बयान जानेंगे, sheikh hasina का भी बयान जानेंगे कि उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि जलानी है तो पहले भारतीय कपड़ों की होली जलाओ, जलानी है तो पहले भारतीय साड़ियां जलाओ। ये क्या कहानी है, यही आज का सेशन है। मैंने आप लोगों को आज से दो महीने पहले ही एक सेशन में पूरी डिटेल जानकारी दे दी थी जब बांग्लादेश के अंदर india out campaign चल रहा था। आज सुर्खी बांग्लादेश की पीएम की तरफ से है कि जो बीएनपी के लीडर्स हैं, यहां की जो मुख्य विपक्षी पार्टी है बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी, उनके लोग जो india out campaign कॉल कर रहे हैं, सबसे पहले वो अपनी बीवियों की साड़ी जलाएं, इंडिया के कपड़े जलाकर दिखाएं। क्या है पूरा मसला डिटेल में समझते हैं। फिलहाल मुद्दे पर समझने से पूर्व आपको मैप का दर्शन कराते हैं। साथियों, जैसा कि आप लोगों को यहां पर दिखाई पड़ रहा है, इसके माध्यम से कुछ लोग आवाज इंक्रीज है, फिलहाल मुद्दे पर आवाज इंक्रीज करने की कह रहे हैं, उनके लिए क्या किया जा सकता है? मुझे आ, तरीका तो नहीं पता है कि चलते सेशन में आवाज कैसे इंक्रीज की जाती है, बट मैंने थोड़ा सा ट्राई किया है। अगर इसका प्रभाव मिलता है तो मुझे कृपया करके कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा कि हाँ, इसका कुछ लाभ हुआ है। तो हमने आपसे क्या कहा, जरा इस बात को फिर से समझने का प्रयास करिएगा। भारत के मैप को अगर आप ध्यान से देखें तो भारत के मैप से जब आप पूरब की तरफ चलते हैं तो आपको एक देश दिखाई पड़ता है, that is Bangladesh. कभी यह बांग्लादेश भारत, देखिए दिशाओं को पढ़ने का सिंपल सा तरीका, ऊपर उत्तर, नीचे दक्षिण, राइट में ईस्ट, लेफ्ट में वेस्ट। ये क्यों पढ़ा रहा हूं इसको समझने के लिए यहां पर देखिए मैप को ध्यान से, तो आपको ये वाला जो क्षेत्र है आज पश्चिम बंगाल के नाम से जो कहलाता है, असल में यह क्षेत्र पूरा कंप्लीट बंगाल हुआ करता था। 1947 में हुए भारत विभाजन के बाद में जो पूरब की तरफ बंगाल चला गया उसे पूर्वी बंगाल कहा गया था 1905 के अंदर, और 1947 में उसी पूर्वी बंगाल को नाम बांग्लादेश दे दिया गया था। ठीक है ना। 1905 के अंदर जो बंगाल विभाजन हुआ था, उस बंगाल विभाजन में पूर्वी और पश्चिमी दो बंगाल बने थे। पूर्वी बंगाल भविष्य में जब बाद में मतलब चल करके जब पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान के अंदर बनते ही यह क्षेत्र पूर्वी पाकिस्तान कहलाया और 1971 में जाकर के यह बांग्लादेश कहलाया। यानी बंगाल ने तीन बड़े विभाजन देखे, 1905, 1947 और फिर फाइनली 1971। पूर्वी बंगाल ही चल करके फाइनली क्या बनकर आया था, बांग्लादेश बनकर आया था। ठीक है, अच्छा, अब मैं इस बात पर इतना जोर क्यों दिया हूं, इसके पीछे का बड़ा कारण हल्का सा यही समझ लीजिए। बंगाल की पृष्ठभूमि में ही बायकॉट आंदोलन छिपा हुआ है। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं? 1905 में जब बंगाल का विभाजन हुआ था तब अंग्रेजों का, जिस समय गवर्नर जनरल यहां पर या वायसराय के पद पर उस समय लॉर्ड कर्जन हुआ करते थे, जिन्हें लोग दुर्जन कह के भी संबोधित करते हैं, जिन्होंने बंगाल का विभाजन किया था, तब भारत के लोगों ने अंग्रेजों का विरोध करने के लिए स्वदेशी मूवमेंट अपनाया था, यानी कि स्वदेशी अपनाएंगे और विदेशी वस्तुओं का बहिष्कार करेंगे। और विदेशियों का बहिष्कार करने के लिए विदेशी वस्तुओं की होली जलाना सिंबॉलिक प्रदर्शन था।
उस समय पर जब स्वदेशी मूवमेंट अपनाया गया था 1905 में। अब मैंने ये सारी कहानियां क्यों बताई, सो that अब आप आज से इसे रिलेट कर पाएं। ये वही बंगाल है, पूर्वी बंगाल है, आज के नाम पर इसे बांग्लादेश कहा जा रहा है। हालांकि मैं थोड़ा सा इसमें और अगर क्लियर करेक्ट होना चाहूं तो यह समझिए, उस समय पूर्वी बंगाल में आसपास के ये आसाम और नॉर्थ ईस्ट वाले क्षेत्र भी आया करते थे, पर फिलहाल के लिए भाषा में और दिशा में इस बात को समझने के लिए समझ लीजिए कि इस छोटे से क्षेत्र में जहां मुस्लिम बहुल क्षेत्र है, 1947 में जब विभाजन हुआ तो यही पूर्वी पाकिस्तान बना था और 1971 में यही पूर्वी पाकिस्तान बांग्लादेश में कन्वर्ट हुआ था। यानी रूट में बायकॉट नामक एक शब्द ऑलरेडी जुड़ा हुआ है। भारत का क्या मोटिवेशन है भाई? भारत का मोटिवेशन क्यों ना हो, भारत से अपनी एक संतान निकली थी पाकिस्तान के नाम से। भारत मां की एक संतान में पाकिस्तान निकला था पूर्वी और पश्चिमी भाग लेकर के। अब उस पाकिस्तान से भी एक और निकल गया। ये हमारा इसके साथ में रिश्ता दादा पोते का रिश्ता है, भारत और बांग्लादेश का रिश्ता। हमारा पोता प्यारा बहुत होता। ऐसी स्थिति में भारत की तरफ से इन्हें बहुत ज्यादा, मतलब ग्रैंड सन ग्रैंड डॉटर वाली जो फीलिंग है ना, वो इसके साथ जुड़ी हुई है। ऐसी स्थिति में दिल के बहुत करीब है, इतना करीब है कि जब इस क्षेत्र को यहां के लोग कूट पीट रहे थे 1971 में, तो भारत की तरफ से इंदिरा गांधी जी ने यहां के लोगों को मोटिवेट करके मुक्ति वाहिनी सेना बनाई थी और इनसे कहा था चिंता मत करो, तुम्हारी आजादी हमारी सपोर्ट से मिलेगी। नब्बे हजार से अधिक पाकिस्तानियों को गुल, मतलब एक तरह सरेंडर करवा करके पाकिस्तान से इस पूर्वी बंगाल को अलग कराकर या पूर्वी पाकिस्तान को अलग करा के बांग्लादेश बनाया था। कहानी अगर समझ गए, भारत का मोटिवेशन समझ गए, तो अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं तो क्या है, हुआ क्या कि यहां पर इलेक्शंस हुए थे। इलेक्शन होना ऑब्वियस सी बात है, लोकतांत्रिक देशों में इलेक्शन होते हैं, तो यहां पर भी इलेक्शन हुए। इलेक्शन के अंदर यहां दो बड़ी पार्टियां हैं। दो बड़ी पार्टियों में वर्तमान में जो यहां की प्रधानमंत्री हैं, जो कि यहां के राष्ट्रपिता की बेटी हैं, जिनका नाम है शेख मुजीबुर रहमान की बेटी sheikh hasina, जो यहां की वर्तमान में पीएम है, वो पांचवी बार प्रधानमंत्री बनी है। अब ध्यान से सुनिएगा, शेख मुजीबुर रहमान, सारी स्टोरी को यहीं से समझते हुए चल चलेंगे तो सारा खेल समझ में आ जाएगा। बांग्लादेश को आजाद कराने वाला व्यक्ति या मुक्ति वाहिनी सेना को मोटिवेट करने वाला व्यक्ति, नाम था शेख मुजीबुर रहमान, ठीक है। बांग्लादेश में उन्हें राष्ट्रपिता के नाम से संबोधित किया जाता है, जिन्होंने बांग्लादेश को स्वतंत्र करवाया था। तो इन शेख मुजीबुर रहमान की पुत्री, किनकी? शेख मुजीबुर रहमान की पुत्री sheikh hasina वर्तमान में पीएम बनी हुई हैं और ये पांचवी बार पीएम बनी है। तो आप कहेंगे क्या कहना चाहते हो, बताते हैं। ये जो मुजीबुर रहमान है ना, इन मुजीबुर रहमान की हत्या करवाई जियाउर रहमान ने, जियाउर रहमान ने। अब ये जियाउर रहमान कौन है? जियाउर रहमान है खालिदा जिया का हस्बैंड।
किसका? खालिदा जिया। अब ये खालिदा जिया कौन है? खालिदा जिया बांग्लादेश की मुख्य विपक्षी पार्टी, मुख्य विपक्षी पार्टी जिसका नाम है BNP, Bangladesh Nationalist Party. Bangladesh Nationalist Party का संस्थापक जियाउर रहमान, जिसने शेख मुजीबुर रहमान की हत्या करवाई। ये जो जिया नाम चल करके आया और मिल गया खालिदा जिया को, ठीक है। तो अब अपने पास में एक पॉइंट ये निकल कर आया कि यहां दो बड़े किरदार हुए। एक हुआ sheikh hasina का किरदार, जिनकी पार्टी का नाम है आवामी लीग नामक पार्टी। क्या है? आवामी लीग। और एक है बीएनपी, बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी। दो बड़ी पार्टियां हैं यहां पर, ठीक है। अब बांग्लादेश के अंदर बांग्लादेश की जो नेशनलिस्ट पार्टी है वो अपोजिशन में है और आवामी लीग नामक जो पार्टी है, जो पांचवी बार अपना प्रधानमंत्री बना रही है, वो सत्ता में है। हाल ही में जनवरी में जब चुनाव कंप्लीट हुए तब यहां पर sheikh hasina दोबारा से प्रधानमंत्री बनकर आई थी। ये रही sheikh hasina, चुनाव हुए थे, आप चुनाव जीत करके प्रधानमंत्री बनकर आई। इनसे पहले अपोजिशन में जो खालिदा जिया थी 2018 में, जो अपोजिशन में रहकर चुनाव लड़ी थी, उन्होंने 2024 में हुए इन इलेक्शंस का ही बहिष्कार कर दिया कि हम चुनाव में ही पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे इसको समझ लीजिए, हालांकि इस पर मैंने एक डिटेल सेशन किया हुआ है, पर फिर भी एक बार यहां से समझ लीजिए। तो देखिए, आवामी लीग की तरफ से sheikh hasina PM बनी थी 18 के अंदर, उस समय खालिदा जिया की पार्टी ने चुनाव लड़ा था। लेकिन 2024 में या 23 के अंत में जो चुनाव बुलाए गए उसमें इन्होंने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया। क्यों इनकार कर दिया? इन्होंने कहा कि आपने सरकार को तब तक नहीं छोड़ा जब तक इलेक्शन नहीं हो गए। पाकिस्तान की तर्ज पर बांग्लादेश में भी अंतरिम सरकार चलाने का मतलब एक प्रोटोकॉल सा सेट कर रखा है, कन्वेंशन है, संविधान में नहीं लिखा हुआ है। मतलब क्या होता है अंतरिम सरकार का? चुनाव से पहले दो तीन महीने पहले ही, जिस प्रकार से भारत में अभी लोकसभा के चुनाव हैं, सारे फैसले इलेक्शन कमीशन लेता है, ऐसे ही बांग्लादेश में अंतरिम सरकार का कंसेप्ट है। अंतरिम सरकार का कंसेप्ट है मतलब प्रधानमंत्री अपने पद को छोड़ देंगे, जस्ट लाइक पाकिस्तान में जो हुआ था कि पाकिस्तान के अंदर शहबाज शरीफ ने सरकार छोड़ दी थी और उनके बाद में कोई अंतरिम सरकार के अंदर प्रधानमंत्री व्यक्ति बनाया गया था। ऐसे ही बांग्लादेश में डिमांड की जा रही थी, किसके द्वारा? खालिदा जिया के द्वारा। किससे की जा रही थी? sheikh hasina से, कि आप सरकार पहले छोड़िए, अंतरिम प्रधानमंत्री बनाइए, उसके बाद में इलेक्शन होंगे। आवामी लीग की तरफ से sheikh hasina ने कहा हम आपकी बात क्यों माने, संविधान में लिखा हुआ ही नहीं है कि ऐसा किया जाए तो हम क्यों माने, हम सत्ता में रहते हुए ही इलेक्शन कराएंगे। इस बात को देखकर खालिदा जिया ने कहा कि जो सत्ता में बैठे हुए लोग हैं उनकी प्रेजेंस में ही अगर चुनाव होने लगे तो हो सकता है कि चुनाव बाधित हो जाएं और हम चुनाव ना जीतें। उन्होंने चुनाव का ही बहिष्कार कर दिया। किसने? खालिदा जिया ने।
खालिदा जिया ने चुनाव का बहिष्कार किया और चुनाव के बहिष्कार के साथ साथ उन्होंने भारत का भी बहिष्कार कर दिया। खालिदा जिया शुरुआत में फ्रंट फेस पर नहीं आई थी। भारत ने जब अपने द्वारा बांग्लादेश में पांचवी बार पीएम जब sheikh hasina बनी तो अपनी तरफ से शुभकामनाएं भेजी। ये आप सुर्खी देख सकते हैं 10 जनवरी की। हमने बधाई दी कि मैडम बधाई हो, पांचवी बार प्रधानमंत्री बन गई हो। प्रधानमंत्री ने अपनी तरफ से बात कही। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि भारत की तरफ से मिली बधाई पर खालिदा जिया इतना क्यों मतलब नाराज हो गई। अब इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। अभी तक जो मैंने आपको इतिहास बताया बांग्लादेश का, उससे आपको एक बात अब तक समझ में आई होगी कि बांग्लादेश के इतिहास में कहीं ना कहीं 1947 से 71 तक के दशक में तो भारत के प्रति नफरत थी, 71 के बाद के दशक में भारत के प्रति मोहब्बत थी। बड़ा ही विचित्र प्रकार का देश है बांग्लादेश। फिर से आइए, मैंने आपको जो थोड़ी देर पहले पेज पे सारी जानकारी समझाई, वापस से रिकॉल करते हैं। मैंने आपको क्या कहा था, यह पूर्वी बंगाल और पश्चिमी बंगाल से पूर्वी पाकिस्तान बना, पूर्वी बंगाल पूर्वी पाकिस्तान बना और पूर्वी पाकिस्तान बांग्लादेश बना। तो आइए एक बार वापस से रिकॉल करते हैं। 1947 में जब भारत का विभाजन हुआ, उस समय पर यह पूर्वी बंगाल ही पूर्वी पाकिस्तान था। इसका मतलब यह वो क्षेत्र था जो भारत के साथ नहीं रहना चाहता था, यानी यहां के लोग भारत विरोधी थे। यानी उन्होंने पहले ही यह सोच रखा था कि भारत के साथ कोई व्यवहार नहीं रखना है, भारत से अलग होना है। यही मोटिवेशन रहा होगा तभी जाकर अलग देश में गए होंगे। धर्म के आधार पर अलग देश बना था। भारत में भी मुसलमान थे और रह गए और आज भी हैं। मतलब अगर ये चाहते तो भारत में ही कंटिन्यू कर सकते थे, पर इन्होंने कहा हम अपना देश बनाएंगे। ये वो लोग थे, ठीक है। 1971 में जब इन्होंने पूर्वी पाकिस्तान से बांग्लादेश में कन्वर्जन किया, तब ऐसी स्थिति आई क्यों थी? तो इसके पीछे का बड़ा कारण यह था कि जो ये पश्चिमी पाकिस्तान वाला हिस्सा, जिसे आज मूल पाकिस्तान कहते हैं, ये वाला हिस्सा इस हिस्से को अपना जैसा नहीं मानता था। ये लोग अपने आप को बड़ा मुसलमान मानते हैं और ये लोग, मतलब इन लोगों की नजर में इन लोगों की जो इज्जत है ये बंगाली मुसलमान वाली इज्जत है। बोले आप लोग बड़े मुसलमान नहीं हो, हम दिखने में सुंदर कदकाठी वाले बड़े बड़े शेख और पठान जैसे लोग हैं और आप लोग छोटी कदकाठी के, दिखने में डार्क कॉम्प्लेक्शन के। इन्होंने इनके प्रति बड़ी ही नफरत का भाव 47 से लेकर 71 के बीच में रहा। हालात ये रहे कि 47 से 71 के बीच में इन लोगों में इतने कंफ्लिक्ट हो गए कि यहां के मुसलमान सोचने लगे कि धर्म तो हमने मुसलमान अपना रखा है, लेकिन हम इसका सबसे ज्यादा विरोध मुसलमान ही कर रहे हैं। आप अंदाजा इससे लगाइए कि इस तरफ के लोग जब चुनकर जाते भी थे तो उन्हें यहां की संसद में जगह नहीं दी जाती थी, बहुत ही माइनर प्रेजेंटेशन दिया जाता था। हद तो यह हुई, बांग्लादेश बना क्यों? क्योंकि शेख मुजीबुर रहमान ने मेजॉरिटी सीट प्राप्त कर ली थी इलेक्शन में कि पूर्वी पाकिस्तान से चुनकर जाएंगे, पश्चिमी पाकिस्तान की संसद में सबसे बड़ी सीट हमारी होंगी, इस्लामाबाद के अंदर बैठाकर अपनी सरकार बनाएंगे। इससे ये लोग नाराज हो गए थे जिनका सेना पर पूरा कंट्रोल था। इन्होंने कहा शेख मुजीबुर रहमान को ही उड़ा दो, उसकी पार्टी को ही गायब कर दो। और उसका परिणाम क्या निकला वो आपके सामने है कि ये जो पूर्वी पाकिस्तान वाला हिस्सा था इसे कन्वर्ट होना पड़ा बांग्लादेश के अंदर, यानी इन्होंने बंगाल को ही अपनी अस्मिता और पहचान बनाया कि हम अपनी पहचान के साथ रहेंगे। इसका मतलब दोबारा सुनते हैं, सैंतालीस से इकहत्तर के बीच में बहुत से लोग यहां पर ऐसे रहे होंगे जो इस कट्टरता के साथ उस देश में गए थे कि उन्हें भारत से अलग होना है। वहीं इकहत्तर के बाद में जो भारत की वजह से आजाद हुए उनके मन में यह भाव रहा कि हमें भारत के प्रति हम्बल रहना है क्योंकि इन्होंने हमें इनके उत्पीड़न से बचाया है, इनके उत्पीड़न से बचाया है तो भारत के प्रति हम कृतार्थ हैं, हम ऑब्लाइज्ड हैं, भारत के कारण हमारी अपनी आज आजादी है। तो जिन्होंने भारत का समर्थन पाके आजादी प्राप्त की वो थे शेख मुजीबुर रहमान, उन्हीं की बेटी हैं जो आज प्रधानमंत्री हैं sheikh hasina. निश्चित और स्वाभाविक है कि भारत का उनके प्रति एक सॉफ्ट कॉर्नर है और उनका भारत के प्रति एक सॉफ्ट कॉर्नर है। लेकिन जो बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी पहले भी अपोजिशन में थी, आज भी अपोजिशन में है, क्योंकि उसकी मंशा पहले भी पाकिस्तान वाली थी और आज भी पाकिस्तान वाली है, यानी ये बांग्लादेश में भारत को आज भी पसंद नहीं करती और पहले भी पसंद नहीं करती थी। भारत की तुलना में इन्हें चीन पसंद है लेकिन भारत पसंद नहीं है। इसीलिए जब जब चीन की बांग्लादेश में एंट्री हुई है तब तब खालिदा जिया का शासन रहा है। अब आप दिमाग में विचार लाइए, भारत बांग्लादेश में खालिदा जिया को चाहेगा कि sheikh hasina को चाहेगा? बट ऑब्वियस सा जवाब है कि हमारा एक नेचुरल इंक्लिनेशन होगा, जो भारत का हितैषी हो वो भारत के समर्थन में हो, उसकी सत्ता रहे। ऐसी स्थिति में भारत हितैषी को ही हमने अपना समर्थन एक तरह से कहिए कि दे रखा है, दे रखा है, यह बात खालिदा जिया को भी पता है। अब लेकिन भारत का विरोध कैसे करें? अब आप विचार कीजिए कि भारत ने अपनी तरफ से sheikh hasina से कहा मैडम सरकार चलाओ, हम आपके साथ हैं। जिस देश को हम आजाद करवा सकते हैं उस देश के अंदर क्या सरकार नहीं चलवा सकते? क्या चलवा सकते हैं? और हमने सरकार sheikh hasina की बकायदा बढ़िया से चलवा दी। मैडम को जो चाहिए पहुंच जाता है यहां से, आपको जो सहायता चाहिए बोलिए, आपको पेट्रोल चाहिए, राशन चाहिए, खाना चाहिए, जो चाहिए बोलिए, हम पहुंचा देंगे, देश हमारा चलना चाहिए। भारत ने एक तरह से अपनी कॉलोनी बनाई हुई है। कॉलोनी कहना स्ट्रेट फॉरवर्ड बहुत गलत होगा, भारत का इनके साथ बहुत अच्छा म्यूचुअल रिलेशन है, दादा पोते वाला रिलेशन है, दोनों एक दूसरे के साथ व्यवहार से रहते हैं, अच्छी बात है। खालिदा जिया को यही बात अखर रही है कि बोले यार इंडिया अगर इन्हें बचाकर चलेगा तो मेरा नंबर कब आएगा? तो बोले इंडिया को नुकसान पहुंचाते हैं। इंडिया को नुकसान कैसे पहुंचाएं? तो इंडिया का बांग्लादेश से बहुत अच्छा व्यापार है। अब आप इस फैक्ट को समझिए, भारत बांग्लादेश का जो व्यापार है, इसमें बांग्लादेश भारत को लगभग दो बिलियन डॉलर का सामान भेजता है। दोबारा सुनिएगा, बांग्लादेश भारत को दो बिलियन डॉलर के आसपास का सामान भेजता है और भारत बांग्लादेश को लगभग 19 बिलियन डॉलर का सामान भेजता है। यानी भारत को इनसे लगभग 17 बिलियन डॉलर का फायदा होता है। हम व्यापार करके इनसे इतना धन कमाते हैं। आप कहेंगे फिर तो बहुत अच्छी बात है, ये तो हम तो फिर बहुत ही अच्छे से फायदे में हैं। हमसे भी ज्यादा चीन फायदे में है, वो 26 बिलियन डॉलर का सामान बांग्लादेश को बेचता है। तो बांग्लादेश के लिए जो दो बड़े एक्सपोर्ट, मतलब एक तरह से कहिए इंपोर्टर नेशंस जिनसे वो इंपोर्ट करता है, चीन नंबर वन पर आता है और भारत नंबर टू पर आता है। ठीक है, अब बांग्लादेश के कुछ लोगों ने भारत के विरोध में प्रोटेस्ट करना शुरू किया। यहां पर कुछ ट्विटर हैंडल्स आपको दिखाई दे रहे हैं जिन्होंने यह कहा कि भारत का विरोध किया जाना चाहिए, जैसे मॉरिश मालदीव्स के द्वारा किया गया था। इंडियन प्रोडक्ट्स का विरोध किया जाना चाहिए। और मैंने आपसे कहा प्रोडक्ट्स का विरोध करने का इतिहास पुराना है, क्योंकि इनकी समझ बहुत पहले से है। यानी कि ये वो क्षेत्र है जिन्हें ये पता है कि स्वदेशी आंदोलन कैसे होता है, बायकॉट आंदोलन कैसे होता है, ये वो लोग हैं। ठीक है, इसी बीच में ये जाकिर जियाउर रहमान के बेटे, जो जाकिर जाकिर रहमान नाम है इनका, है ना, ताहिर रहमान, सॉरी ताहिर रहमान है अगर मैं सही हूं तो मैं नाम भूल जाता हूं इन लोगों का, है ना। ये जो है ये बाहर बैठ करके, बांग्लादेश से बाहर बैठ करके इस पूरे मामले को बैकग्राउंड में लीड कर रहे हैं। ठीक है, तो जियाउर रहमान का पूरा परिवार अभी तक छुप छुपा करके इस पूरे प्रोडक्ट को लीड कर रहा था। अब लोग देखिए इस प्रकार से भारत के प्रोडक्ट्स का विरोध कर रहे हैं कि भारत के ये ये प्रोडक्ट्स हैं भाई, भारत की तरफ से लेज, कुरकुरे, चाय, बादाम ये सब आए हैं, इन सब का विरोध करो। तो भाई साहब इन सब का विरोध चल रहा है। ठीक है, जब ये विरोध चल रहा था तो भारत के नेशनल मीडिया में इस न्यूज को कवर किया गया। यह बात है फरवरी की, जिस समय अपन ने सेशन किया था, एक फरवरी को अपन ने सेशन किया था, उस समय नेशनल मीडिया के अंदर यह सुर्खी बन चुकी थी कि बांग्लादेश में भी भारत के खिलाफ विरोध हो रहा है। ऐसी स्थिति में जब यह नेशनल मीडिया पर खबर आई तो वहां के कुछ अखबारों ने इसको कवर करना शुरू किया कि इंडिया बांग्लादेश को बदनाम कर रहा है, जबरदस्ती कह रहा है कि india out campaign चल रहा है, जबकि ऐसा नहीं है। यह वहां का एक अखबार था जिसने इस प्रकार की न्यूज लिखी। कोई बात नहीं साहब। और न्यूज में एक व्यक्ति को बुलाया गया बाकायदा बीएनपी की पार्टी से, और बीएनपी की पार्टी से एक नेता को बुलाया गया और उन नेता से रुकुल करके नाम था उनका, ये रहे, इनको बुलाया गया, हाँ, रूहुल कबीर रिजवी, इनको बुलाया गया बीएनपी पार्टी से और कहा गया कि क्या आप इंडिया का विरोध करते हैं? सुना है कि आप खालिदा sheikh hasina का विरोध करते करते इंडिया का विरोध करने लगे। बोले नहीं नहीं, हमारा कोई विरोध से लेना देना नहीं है। यह फरवरी की बात है। फरवरी में इन्होंने साफ साफ इनकार कर दिया। एक फैक्ट चेकर ने बकायदा यह आकर पब्लिकली कह दिया कि ये न्यूज वाले जबरदस्ती बीएनपी को बदनाम कर रहे हैं, बीएनपी का कोई लेना देना नहीं है india out campaign से। फैक्ट चेकर ने बकायदा फैक्ट चेक करके बता दिया और स्पोक पर्सन के रूप में रूहुल कबीर को, रिजवी को बुला करके बयान भी दिलवा दिया कि बीएनपी यानी बांग्लादेश की जो अपोजिशन पार्टी है वो विरोध में लीन नहीं है।
कोई बात नहीं साहब, यह मामला धीरे धीरे तूल पकड़ने लगा। रूहुल कबीर रिजवी जो फरवरी में आके खंडन करके गए थे कि हम विरोध में नहीं है, भाई साहब आप मार्च की कटिंग देखते हैं, 20 मार्च की, वो पब्लिकली आते हैं और कश्मीरी शॉल को पब्लिकली जला देते हैं और बांग्लादेश जिंदाबाद और india out के नारे लगा देते हैं कि साहब लीजिए हम इंडियन प्रोडक्ट्स का बायकॉट करते हैं। तो आप देखिए हसीना आउट, india out और बायकॉट इंडिया, यानी कि sheikh hasina को भारत ने बिठा रखा है और भारत के प्रोडक्ट्स का बायकॉट करना चाहिए। जो व्यक्ति दो महीने पहले कह रहा था कि हमारा ऐसा कुछ भी नहीं है, हमारे आला कमान का अभी तक कोई आदेश नहीं है, वो एक महीने में पलटता है और खुद ही आकर के शॉल जला देता है। ये वीडियो देख लीजिए आप, भारत का विरोध होते हुए करते हुए आप इस व्यक्ति को देख सकते हैं, ठीक है। फिर यही न्यूज चैनल फिर से इस खबर को उठाता है और कहता है कि बीएनपी विद बायकॉट इंडिया, यानी कि इंडिया के साथ, मतलब इंडिया के खिलाफ बीएनपी है और वो भारत को बाहर भेजना चाहती है। तो उम्मीद है अब आपको बांग्लादेश की वर्तमान स्थिति समझ में आ गई होगी और वहां पर भारत के प्रोडक्ट्स को क्यों बायकॉट किया जा रहा है यह समझ में आ गया होगा। अब वहां पर ट्विटर पर उस दिन के बाद से, क्योंकि उनके समर्थकों के द्वारा जिन्होंने चुनाव में ही पार्टिसिपेट नहीं किया, वो पार्टी जो इलेक्शन में पार्टिसिपेट नहीं की तो चुनाव कैसे जीतती, तो अब उनका पार्टी का कोई सांसद भी संसद में नहीं है और अपना sheikh hasina बढ़िया से सरकार चला रही है। ऐसी स्थिति में खालिदा जिया के जो समर्थक हैं, उनके जो साथी लीडर्स हैं, वो अब इंडिया को टारगेट कर रहे हैं सो that भारत से रिश्ते खराब हों तो भारत खालिदा जी sheikh hasina को प्रेशराइज करके दोबारा से इलेक्शन कराने की बात करे। तो ये एक प्रेशर टैक्टिक अपनाने का प्रयास किया जा रहा है, ठीक है। तो इन लोगों के द्वारा भारत के सूट, भारत की साड़ी, इनका विरोध होना शुरू हुआ। अब इतनी देर में प्रधानमंत्री हसीना खुद बाहर निकलकर आती हैं। प्रधानमंत्री हसीना बाहर निकलकर आती हैं और अपना बयान देती हैं, कहती हैं कि ये बीएनपी वाले भारतीय प्रोडक्ट्स का विरोध कर रहे हैं। मैं केवल इतना कहना चाहूंगी कि जितने भी बीएनपी के लीडर्स हैं, सबसे पहले वो अपनी पत्नियों की साड़ी जला दें, क्योंकि वो साड़ियां भारत से ही बनकर आई हैं। आपको मैं बता दूं, बांग्लादेश में मेजॉरिटी में जो साड़ियां इंपोर्ट की जाती हैं वो भारत की साड़ियां होती हैं, भारत में बनी हुई साड़ियां होती हैं। भा-, भारत से ही प्याज, लहसुन जैसे जो मसाले, अदरक, मिर्ची, जितने मसाले जो हैं वो भारत से ही एक्सपोर्ट किए जाते हैं बांग्लादेश को। इन्होंने कहा कि अगर तुम्हें लगता है india out करना है तो सबसे पहले नेताओं से कहेंगे कि उनके जो कबर्ड्स में महंगी महंगी साड़ियां रखी हैं, कितनी साड़ियां जला दी आप लोगों ने, जरा बताइए। तो शुरुआत भारत में भारतीय कपड़ों की करनी। इन्होंने एक व्यंग्यात्मक रूप से अपोजिशन को ललकारा कि तुम्हें लगता है कि तुम्हें कुछ करना है तो एक काम करो, अपनी बीवियों की साड़ी लाओ, उन्हें जलाओ, पता तो चले कि तुम्हारा अपना नुकसान कितना हुआ। तो बस बातें बना लो और कुछ करोगे नहीं, कोई बात नहीं। लेकिन कुछ लोग निकल भी आए। जो लोग निकल कर आए उन्होंने अपनी तरफ से साड़ी के रूप में बर्नर पर एक घिसी पिटी साड़ी को जलाना शुरू कर दिया। कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने प्रधानमंत्री की बात को शब्द से ले लिया। बहुत सी साड़ियां ऐसी भी होती हैं जो आपके घरों के अंदर सफाई करने के काम में आ रही हों, पर्दे बनाने के काम में आ रही हों, गद्दों पे बिछाने के काम में आ रही हों, और कुछ नहीं तो सामान को लपेटने के काम में आ रही हो, कूलर पंखे को ढकने के काम में आ रही हो। तो कोई ऐसा ही अज्ञात कार्यकर्ता था जिसने कि गैस चूल्हे पर पहले एक व्यक्ति के साथ में फोटो शेयर करी बिना जलाए, इसने इस फोटो को शेयर कर दिया। एक दूसरा था जिसने जला के इस फोटो को शेयर किया। सेम बर्नर सेम साड़ी दो तीन ट्विटर हैंडल्स पर डाल दी गई कि देखिए साड़ी का भी विरोध हो रहा है। लोग कह रहे हैं कि बीएनपी वालों का कहना है कि साड़ी खरीदनी तो है लेकिन भारत से नहीं किसी और देश से खरीदेंगे। एक तरह से भारत के प्रोडक्ट्स को बायकॉट करने का प्रयास किया जा रहा है। फिर बीएनपी के लीडर्स बाहर निकल कर आए, उनने कहा हम तो पहले ही भारत के सामान नहीं खरीदते। मतलब इनके अंदर भारत के प्रति पहले ही इतनी घृणा है कि ये पहले से ही भारत के सामान का बायकॉट करते हैं। तो ये तो एक पॉजिटिव संदेश हुआ। जब आप पहले से ही नहीं खरीदते तब भी हम 19 बिलियन डॉलर का सामान आपको बेच लेते हैं, दैट मीन्स हम तो फिर से सेफ हैंड हैं। जो खरीदते हैं वो सारे हितैषी हैं, आपके लोग खरीदते नहीं हैं, इसका मतलब हमारा व्यापार का संभावना और ज्यादा बची हुई है। बट इन सब के बावजूद फिर से एक ट्विटर पर कैंपेन चला, और वो क्या है कि भारत के एक पड़ोसी मालदीव्स ने india out campaign चलाया। बांग्लादेश के अंदर भी एक opposition party India out campaign चला रही है। क्यों ना श्रीलंका वाले भी india out campaign चलाएं। बोले ऐसा क्यों? बोले हाल ही में भारत की राजनीति में कच्चा तीवू द्वीप की चर्चा हुई है, इसके ऊपर मैंने सेशन भी किया है, दो बार सेशन कर चुका हूं, जब से ये पहले बवाल में आया था उससे पहले भी और अभी राजनीति में फिर से आया है कि भारत ने क्यों श्रीलंका को अपना एक आइलैंड दिया था 1974 में इंदिरा जी के काल में। तो उस विषय के ऊपर भी यहां पर इस तरह से टैग करके लिखा जा रहा है कि श्रीलंका भी कच्चा तीवू अगर आपसे ये मानते हैं तो india out आप लोग भी चला दीजिए, भारत का विरोध आप लोग भी करना शुरू कर दीजिए। अब यहां पर एक बहुत बड़ा प्रश्न बनता है। प्रश्न क्या है? क्या इनके लिए यह फायदे का सौदा है india out करना? आंसर यह है कि फायदा हो ना हो, लेकिन अल्टीमेटली नुकसान भारत का जरूर हो सकता है। क्यों? क्योंकि भारत का नुकसान भारत के एक्सपोर्ट के घटने के रूप में होगा, नंबर एक। और नंबर दो, चीन का यहां पर और ज्यादा इंटरफेयर बढ़ेगा, बढ़ेगा क्योंकि चीन ऑलरेडी सामान बेचता ही है और ऑलरेडी सामान बेचता है तो चीनी एक्सपोर्ट जो 26 बिलियन डॉलर ऑलरेडी है वो बढ़ जाएगा। तो भारत का सामान कम होगा और यहां पर चीनी सामान बढ़ेगा, तो एक व्यापारिक नुकसान है। फिर एक और बड़ा प्रश्न यहां पर खड़ा होता है और वो ये है कि भारत के साथ ही ऐसा क्यों हो रहा है कि आस पड़ोस के जितने भी देश हैं उनमें बायकॉट जैसी बातें सुनने को मिल रही हैं। इसके नजरिए दो हैं।
एक नजरिया कहता है कि भारत को आज एक इज्जत मिल रही है कि वो डिसीजिव फैक्टर बन रहा है अभी तक, जैसे अमेरिका और यूएसएसआर में हुआ करता था, या तो आप अमेरिका के पक्षधर होंगे या यूएसएसआर के पक्षधर होंगे, सोवियत रूस के। कोल्ड वॉर एरा में ऐसा हुआ करता था। दोनों के बीच में जो रह जाए उसे नॉन कोऑपरेटिव मूवमेंट कहा जाता था। एक प्रकार से समझिए वो सब गुट निरपेक्ष नॉन अलाइन मूवमेंट वाले देश हुआ करते थे, जो ये कहते थे कि हम दोनों में से किसी के साथ नहीं है। भारत उनमें से एक था जो गुट निरपेक्ष नीति बनाता था। लेकिन अब वही स्थिति भारत की भी बढ़ी है। भारत और चीन में से लोग किसके साथ रहे? भारत अब उस पोजीशन पर आ गया है जहां जैसे कोल्ड वॉर के समय पर USSR versus China, USSR versus America हुआ करता था, ऐसे ही एशियन कंट्रीज में चाइना वर्सेस इंडिया हो गया है। यानी इंडिया एक सब्स्टिट्यूट बनकर के आया है। जिस इंडिया को अभी तक कंसीडर नहीं किया जाता था, अब इंडिया हर देश की इंटरनल पॉलिटिक्स में जस्ट लाइक अमेरिका अपने पड़ोस के देशों में मैटर कर रहा है। यह भारत की बढ़ती हुई साख का प्र-, प्र-, प्रमाण है। अब इसका रिवर्स चलते हैं। ये, ये कैसी साख जिससे आप ही का नुकसान हो जाए, इसके भी पास में फिर रिवर्स काउंटर है। रिवर्स काउंटर यह है कि ये ऐसी साख कि आप अपने हितों की रखवाली कर सकते हैं। आज अगर sheikh hasina सत्ता में है तो भारत के हित सुरक्षित हैं। अगर खालिदा जिया होती तो संभव है भारत के सभी बॉर्डर्स पर चाइना आकर बैठ गया होता और ज्यादा चिंता होती। यानी भारत को कुछ इस तरह के डिसीजिव फैक्टर्स तो लेने ही पड़ेंगे, डिसीजिव फैसले तो लेने ही पड़ेंगे, जिनकी वजह से भारत अपने पड़ोसियों पर अपना नियंत्रण अच्छे से स्थापित कर सके। नेपाल के साथ भी यही हुआ था, भारत और चाइना नेपाल के बीच में फंस गए। ऐसा ही हाल चाइना श्रीलंका के केस में हुआ, बांग्लादेश के केस में हुआ, मालदीव्स के केस में हुआ, यानी हर वो देश, और पाकिस्तान के केस में भी यही हुआ। हमारे आस पड़ोस जितने भी देश हैं वो इंडिया वर्सेस चाइना में फंसे हुए हैं। आप कहेंगे इससे तो अच्छा पहले ही था, इंडिया वर्सेस चाइना होता ही नहीं था। हां, तो तब इंडिया भी नहीं होता था, यानी इंडिया को कंसीडर खुद के जैसा किया जाता था। सारे गरीब देश हैं, एक और गरीब देश है, लेकिन अब आप उठ करके तीसरे पायदान की लड़ाई पर हैं। अब आप उन्हें अपनी तरफ से हर बजट में कुछ इंसेंटिव देते हैं सभी को, जो आस पड़ोस के जितने भी सार्क नेशंस हैं, पाकिस्तान को भी ऑफर किया जाता है, वो बात अलग है कि साहब आप पैसे लें और अपनी इकोनॉमी को चलाएं, ठीक है। ये तमाम प्रकार के स्टैंड हैं। बाकी आप इस विषय पर क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अपनी राय आप यहां पर रखें, बेहतर होगा। आप चाहें तो ट्विटर पर भी रख सकते हैं, हमने सेशंस को वहां पर भी शेयर किया होता है। बाकी आपसे गुजारिश इतनी ही रहेगी कि सेशन पसंद आया हो तो साथियों से साझा करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप में से जो हमारी ऑडियंस है वो 40 से ऊपर परसेंट दस ऐसी ऑडियंस है जो सेशन सुन रही है लेकिन सब्सक्राइब का बटन नहीं दबा रही है। सब्सक्राइब दबा दीजिए, हमारे सेशंस आप तक पहुंच जाएंगे। आपका सब्सक्राइब किया होना हमारे लिए एक मोटिवेशन का फैक्टर बनता है, इसका कोई शुल्क नहीं है। और जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है वीडियो को लाइक कर दें, आपको बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने सब्सक्राइब किया हुआ है। साथ ही साथ जो पढ़ने वाले विद्यार्थी वर्ग हैं उनसे बता दें कि Apni Pathshala नाम से जो हमारा यूट्यूब चैनल है उसका एक वनडे सेगमेंट भी है। Apni Pathshala वनडे नाम से सर्च करें, वहां पर हमारे द्वारा आपके लिए बेहतरीन क्लासेस उत्तर प्रदेश पुलिस री एग्जामिनेशन को ध्यान में रखकर ली जा रही हैं। ऐसे ही Apni Pathshala जो PCS channel है उसके ऊपर यूपी पीसीएस प्री की तैयारी को ध्यान में रखते हुए, आरओ एआरओ की तैयारी को ध्यान में रखते हुए, बीपीएससी को ध्यान में रखते हुए क्लासेस ली जा रही हैं। आप जाकर उन क्लासेस को नियमित रूप से लें। फिलहाल के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें और अपना व्यक्तित्व इस प्रकार से विकसित करें कि महिलाएं आपके साथ सुरक्षित और सम्मानित महसूस करें।